हेलो गाइज, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ गाजर का हलवा, जिसे हम गजरेला भी कहते हैं। सर्दियों में गाजर बहुत अच्छी आती है, इसलिए इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। देखिए कितना डिलीशियस बनके तैयार हो गया है। लग रहा है ना एकदम होटल स्टाइल गाजर का हलवा। इसके लिए हमने दो किलो गाजर ली है, जिसे हमने अच्छे से धो लिया है और छील लिया है। ये देखिए, इसे इस तरीके से साफ़ कर लें। फिर इसे हमारे पास जो घिया कस होता है उसमें से इस तरीके से निकाल कर तैयार कर लें। मैंने सारे गाजर को इसी तरीके से निकाल कर तैयार कर लिया है और जो इनके बीच में जो ग्रीन ग्रीन पार्ट होता है या वाइट पार्ट होता है उसे निकाल कर अलग कर लिया है। इनका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है, इसलिए इसे आप अलग कर लें। इसके बाद हमने कढ़ाई या पैन जो भी आपके पास अवेलेबल हो, साइज के हिसाब से आप ले लें और उसमें डालें निकली हुई गाजर इस तरीके से। इसमें हमने कोई भी घी या ऑयल अभी ऐड नहीं किया है, हमने सिर्फ गाजर को पैन में ऐड किया है और इसे बीच-बीच में चलाते रहें, ज़्यादा चलाने की इसे ज़रूरत नहीं है। ये देखिए 10 मिनट के अंदर अंदर इस तरीके से ये पककर तैयार हो जाती हैं। ये देखिए, ये हमने लिया है मावा, जिसे हम खोया भी कहते हैं, और ये हमने ली है घर पे दूध पे जो मलाई आती है वो, साथ में हमने चीनी ली है और थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। अब जब हमारी गाजर अच्छे से पक गई है, हमने इसमें ऐड किया है मलाई। हमने बिल्कुल फ्रेश मलाई ली है, खट्टी मलाई बिल्कुल भी इसमें ऐड ना करें। साथ ही हमने ऐड किया है मावा, और मावा डालने के बाद हमने इसमें ऐड किया ड्राई फ्रूट्स। ये देखिए जैसे जैसे मिक्स करेंगे एकदम होटल वाला टेक्सचर इसमें आना शुरू हो जाएगा। ये देखिए दानेदार बन जाएगा ये। और ये जो मावा है वो भी होममेड है, क्योंकि अगर हम इसमें दूध ऐड करते हैं तो बहुत देर लग जाती है इसको पकाने में, इसलिए मैंने साइड में इसमें मावा निकाल कर तैयार कर लिया था। ये देखिए इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएंगे। पहले हमने इसमें घी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया था, इसलिए थोड़ा सा घी हमने इसमें ऐड किया है। ये देखिए सिर्फ इतना ही घी हमने इसमें ऐड किया, क्योंकि मलाई में भी घी होता है और मावा भी जो है दूध से ही बनकर तैयार हुआ है, इसीलिए। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे चलाते हुए। गैस की फ्लेम को आप मीडियम टू हाई रख सकते हैं, लो रखने की आपको ज़रूरत नहीं है। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए पाँच से दस मिनट के बाद, फिर इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है और बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। ये देखिए ये हमने किया है चीनी ऐड, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कम से कम दस मिनट के लिए ज़रूर पकाइएगा चीनी ऐड करने के बाद, ताकि चीनी जो है अच्छे से मिक्स हो जाए और उसके जो दाने दाने हैं वो इसमें ना बचें।
ये देखिए चीनी ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गई है। थोड़ा सा ये लिक्विड ही हो जाता है चीनी डालने के बाद, इसलिए इसे 10 मिनट के लिए ज़रूर पकाएं ताकि चीनी जो है अच्छे से मिक्स होकर तैयार हो जाए। और चीनी डालने के बाद इसका जो कलर है वो आना शुरू हो जाता है। हमने इसमें कोई भी फूड कलर ऐड नहीं किया है। ये जो कलर है वो नेचुरली जो हलवे का कलर होता है वही वाला है, क्योंकि गाजर जो है बहुत अच्छी थी इसलिए इसका कलर भी बहुत अच्छा आया। ये देखिए कितना अच्छा आया है। अगर आपको गाजर का ये हलवा पसंद आया तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए हमारा जो हलवा है बनकर तैयार हो चुका है। तो आप इसे रख भी सकते हैं थोड़े टाइम के लिए, ये ख़राब नहीं होता है। वन वीक के लिए तो कम से कम आप इसे स्टोर कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट से सजाएं, खाएं और ख़ुद भी खाएं और दूसरों को भी खिलाएं। Thank you for watching guys.